जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य की टॉप रचनाएं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो की रचनाकार का नाम बताइए। तो पृथ्वीराज रासो के जो रचनाकार हैं उनका नाम बताना है, तो आपका सही आंसर होगा चंदबरदाई। चंदबरदाई आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, कामायनी के रचनाकार कौन है? यहाँ पर आपके लिए कामायनी के रचनाकार बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध है, आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, रामचरित मानस के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर तीन है अपने यहाँ पर रामचरित मानस के रचनाकार पूछा है, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है तुलसीदास आपका यहाँ पर राइट आंसर है। तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। जिन्होंने तुलसीदास बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन है, पद्मावत की जो रचना की है वह किसने की है? पद्मावत की रचना किसने की है ये आपके लिए बताना है। तो पद्मावत की जो रचना की है वह किसने की है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर की मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, साकेत किसकी रचना है? तो साकेत किसकी रचना है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। साकेत ये जो रचना है ये किसकी? तो आपका सही आंसर है मैथिली शरण गुप्ता आपका यहाँ पर सही आंसर है मैथिली शरण गुप्त। रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है? तो रामचंद्रिका के रचनाकार बताना है। यहाँ पर चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं और रामचंद्रिका के जो रचनाकार हैं वह है केशवदास। कौन है? केशवदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। केशवदास जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास किसकी रचना है? तो तुलसीदास किसकी रचना है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है आपसे कि तुलसीदास, तुलसीदास ये रचना है और किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, यहाँ पर क्या है राइट आंसर? आपका राइट आंसर सूर्यकांत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला आपका यहाँ पर सही आंसर है। मृगनयनी के रचनाकार कौन है? तो मृगनयनी के रचनाकार आपसे पूछा है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है वृंदावन लाल वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नीला चांद किसकी रचना है? नीला चांद किसकी रचना है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो नीला चांद जो रचना है वह है शिव प्रसाद सिंह की। किसकी? शिव प्रसाद सिंह की रचना है नीला चांद। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा है, राग दरबारी के रचनाकार का नाम बताइए। राग दरबारी के रचनाकार का नाम बताना है तो आपका सही आंसर है श्रीलाल शुक्ल। श्रीलाल शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। मेला आंचल के रचनाकार कौन है? तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है, मेला आंचल, तो आपका सही आंसर है फणीश्वरनाथ रेणु आपका राइट आंसर। विनय पत्रिका किसकी रचना है?
तो ये जो विनय पत्रिका ये रचना किसकी है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है राइट आंसर तुलसीदास। तुलसीदास की विनय पत्रिका है रचना, बिल्कुल सही, तुलसीदास आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, रंगभूमि के रचनाकार कौन है? तो रंगभूमि के रचनाकार बताना है, क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है प्रेमचंद्र। कौन है? प्रेमचंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, तो चिदम्बरा किसकी रचना है? चिदम्बरा किसकी रचना है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और जो चिदम्बरा ये रचना है ये किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, क्या है राइट आंसर? सुमित्रा नंदन पंत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रिय प्रवास के रचनाकार कौन है? तो प्रिय प्रवास के रचनाकार हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गोदान किसकी कृति है? ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गोदान जो है उपन्यास है, क्या है? उपन्यास है। और किसका उपन्यास है ये? तो ये उपन्यास है किसका? राइट आंसर है प्रेमचंद। अगला क्वेश्चन है, जयद्रथ वध किसकी रचना है? तो जयद्रथ वध ये जो रचना है ये रचना किसकी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है मैथिली शरण गुप्त आपका यहाँ पर सही आंसर है। मैथिली शरण गुप्त आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, यही सच है कि यही सच है के रचनाकार कौन है? यही सच है के रचनाकार यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है मन्नू भंडारी। मन्नू भंडारी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। मन्नू भंडारी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन क्या है, उर्वशी के रचनाकार कौन है? तो उर्वशी, उर्वशी के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन है? रामधारी सिंह दिनकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। उर्वशी के जो रचनाकार हैं वह हैं रामधारी सिंह दिनकर। यामा के रचनाकार, रचना किसने की है? यामा, यामा की रचना किसने की है ये आपके लिए बताना है, यामा। तो आपका सही आंसर है महादेवी वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। कितनी नाव में कितनी बार के रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार बताना है, कितनी नाव में कितनी बार, तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? आपका राइट आंसर है अज्ञेय जी। अगला क्वेश्चन है, कलम का सिपाही की रचनाकार कौन है? कलम का सिपाही की रचनाकार बताना है। तो आपका सही आंसर यहाँ पर क्या है? कलम का सिपाही की रचनाकार है अमृत राय। कौन है? अमृत राय सही आंसर। अशोक के फूल किसकी कृति है? अशोक के फूल, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। अशोक के फूल जो कृति है ये किसकी कृति है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है, बहुत बढ़िया राइट आंसर है आपका यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी। विज्ञान गीता की रचनाकार कौन है? विज्ञान गीता की रचनाकार बताना है चार, आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा कि विज्ञान गीता की रचनाकार हैं तो वह है केशव दास। कौन है? केशव दास आपका सही आंसर है। जूही की कली किसकी रचना है? तो जूही की कली जो ये रचना है, जूही की कली ये रचना किसकी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? राइट आंसर है निराला जी की। किसकी है? निराला जी की। सूर सागर के रचनाकार कौन है? सूर सागर के रचनाकार आपको यहाँ पर बताना है। सूर सागर के रचनाकार कौन है? सूरदास जी आपका यहाँ पर सही आंसर है। सूरदास जी सूर सागर के रचनाकार। भंवर गीत किसकी रचना है, ये आपके लिए बताना है। भंवर गीत ये रचना है, किसकी रचना है? तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर? नंददास की। किसकी? नंददास आपका यहाँ पर सही आंसर है। नदी के दीप किसकी कृति है? तो नदी के दीप एक कृति है, किसकी कृति है? तो आपका सही आंसर है अज्ञेय। अज्ञेय आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, अज्ञेय जिन्होंने बताया है। तमस के रचनाकार कौन है? तो तमस, तमस के रचनाकार आपके लिए बताना है यहाँ पर। तमस के रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका भीष्म साहनी। भीष्म साहनी राइट आंसर है। माटी की मूर्तें किसकी रचना है? माटी की मूर्तें ये जो रचना है ये किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? आपका सही आंसर यहाँ पर होगा रामवृक्ष बेनीपुरी। अगला क्वेश्चन है, निशा निमंत्रण की रचना किसने की है? तो निशा निमंत्रण की जो रचना की है वह किसने की है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है? वह है हरिवंश राय बच्चन आपका राइट आंसर है। गुनाहों का देवता किसकी कृति है? गुनाहों का देवता ये कृति है और किसकी कृति है ये आपके लिए बताना है। तो आपका सही आंसर है धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती आपका सही आंसर है। सखाराम बाइंडर की रचनाकार कौन है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, सखाराम बाइंडर। तो इसके जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर यहाँ पर विजय तेंदुलकर। विजय तेंदुलकर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? गीत गोविंद किसकी रचना है? गीत गोविंद किसकी रचना है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है जयदेव। किसकी है? जयदेव आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये रचना किसकी है? गीत गोविंद, जयदेव आपका सही आंसर है। आपका बंटी के रचनाकार कौन है? आपका बंटी, आपका बंटी के रचनाकार यहाँ पर आपके लिए बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है मनु भंडारी। मनु भंडारी आपका सही आंसर है। संस्कृति के चार अध्याय के लेखक कौन है? तो संस्कृति के चार अध्याय ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। संस्कृति के चार अध्याय तो आपका राइट आंसर होगा क्या है? रामधारी सिंह दिनकर आपका सही आंसर है। राग गोविंद, राग गोविंद की रचना किसने की है? राग गोविंद की रचना किसने की है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या है? मीराबाई। मीराबाई सही आंसर है। भारत भारती के जो रचनाकार हैं वह कौन है? भारत भारती के रचनाकार बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आपका यहाँ पर सही आंसर है मैथिली शरण गुप्त। शिवराज भूषण के रचनाकार कौन है? शिवराज भूषण, शिवराज भूषण के रचनाकार जो हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है भूषण। कौन है? भूषण आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, भूषण जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? सूरज का सातवां घोड़ा किसकी रचना है? सूरज का सातवां घोड़ा राइट आंसर है धर्मवीर भारती आपका यहाँ पर सही आंसर है। धर्मवीर भारती जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है, बिल्कुल सही। शेखर एक जीवनी की रचना किसने की है? शेखर एक जीवनी की जो रचना की है वह की है किसने? अज्ञेय ने। यशोधरा के रचनाकार कौन है? तो एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। यशोधरा, यशोधरा के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन? मैथिली शरण गुप्त आपका यहाँ पर सही आंसर है। सेवा सदन उपन्यास है, तो जो सेवा सदन उपन्यास है तो किसका उपन्यास है ये आपके लिए बताना है, किसका उपन्यास है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है प्रेमचंद्र। अगला क्वेश्चन है, प्रेम फुलवारी किसकी रचना है? प्रेम फुलवारी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। प्रेम फुलवारी जो रचना है वह किसकी है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। दोहाकोश के रचयिता कौन है? दोहाकोश के रचनाकार यहाँ पर बताना है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा सरहपा। कौन है? सरहपा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बीसलदेव रासो की रचनाकार कौन है? बीसलदेव रासो की रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है बीसलदेव रासो के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन? नरपति नाल्य। स्वर्ण धूली किसकी रचना है? स्वर्ण धूली ये रचना किसकी है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका सही आंसर? स्वर्ण धूली सुमित्रा नंदन पंत आपका सही आंसर है। नई पौध के रचनाकार कौन है? नई पौध के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो ये आपके लिए यहाँ पर बताना है, नई पौध के रचनाकार हैं कौन? तो आपका सही आंसर है नागार्जुन। नागार्जुन आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार यहाँ पर आपके बहुत ही महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है रचना से संबंधित भाई आपके यहाँ पर हुए हैं और बहुत सारी रचनाएं संबंधित क्वेश्चन आने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक अवश्य कर लें और इसी प्रकार के और वीडियो अगर आपके लिए चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे, ताकि और आपको शेयर करना है सभी लोग देख सकें, ताकि इस वीडियो को और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।